Hello everyone, welcome to my channel Poonam Triguns kitchen. आज बना रही हूँ मैं kathal ki sabji. ये बहुत ही पॉपुलर सब्जी है और इसे वेज नॉन वेज दोनों ही तरीके के लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। फ्रेंड्स, कटहल को छीलने, काटने और बॉईल करने के साथ साथ मैंने सारे स्टेप्स को बहुत अच्छी तरह से क्लियर किया है, जिससे कि आप बहुत आसान तरीके से इस तरह की लाजवाब कटहल की सब्जी को बना पाएँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप ना करते हुए प्लीज़ इसे फुल वॉच कीजिएगा और रेसिपी अगर पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। ये मैंने कटहल लिया है जो कि छः सौ ग्राम है वजन से और बहुत ही फ्रेश कटहल है। तो कटहल की सब्ज़ी बनाने से पहले इसको काटना ही अपने में एक बड़ा टास्क होता है। तो चलिए इसे भी सिंपल कर देते हैं। पहले अपने हथेलियों में और चाकू में ऑयल ग्रीस कर लेना है, क्योंकि इसे कट करेंगे ना तो ये बहुत ही अंदर से चिपचिपा होता है, एक गम टाइप का इसके अंदर होता है। तो सबसे पहले इसके डंठल को हम निकाल देते हैं और बीच से काट देंगे। आप देख सकते हैं कि इसके अंदर ये जो होता है ना, ये इसे कटहल का दूध कहते हैं। यही बहुत स्टिकी होता है, गम टाइप में होता है। एक पीस को हम गोलाई में कट कर लेंगे। अब जो ये गोल पीस है ना, इसे भी बीच में से काट देंगे और बहुत ही आसान तरीके से इसे छील लेंगे। है ना एक सिंपल तरीका कटहल को काटने का। फ्रेंड्स, अगर आप बिगनर हैं तो आप किसी की हेल्प ले सकते हैं इसे कट करने के लिए। वैसे तो मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बताया है इसे छीलना और काटना। तो इसी तरीके से मैंने पूरे कटहल को अच्छी तरह से छील लिया है, काट लिया है। अब अपनी मर्ज़ी से आप इसके पीसेस को छोटे बड़े कर सकते हैं। तो थोड़े से बड़े ही पीस रखे हैं मैंने इस तरह की ग्रेवी वाली सब्जी बनाने के लिए। अब हम इसे बॉईल करेंगे। तो बॉईल करने के लिए मैंने इसे धो लिया है, धो के प्रेशर कुकर में डाला है। तो इसे बॉईल करके ही बनाएंगे कि ये हाफ कुक हो जाए। इसमें हल्दी डालेंगे कि बॉईल करने के बाद इसका कलर जो है काला ना पड़े। नमक भी डाल दिया है मैंने। इसे गैस पे रख के हाई फ्लेम पे एक विसल देंगे, फिर गैस को बंद कर देंगे। इसे निकाल के ठंडा कर लेंगे। अब जो ये सारी चीज़ें हैं ना, इसके साथ मैं कटहल बनाऊंगी। चार मीडियम साइज़ के प्याज हैं, इसे बारीक कट कर लेना है। दो टमाटर हैं और यहाँ पे अदरक, हरी मिर्च, लहसुन है, इसका हम paste तैयार करेंगे। यहाँ पे मैंने प्याज को काट लिया है और इसका paste बना लिया है। टमाटर को मैंने कट कर लिया है। दो टमाटर हैं ये। ये दो उबले आलू हैं और दो खड़ा लहसुन है। इसे मैंने अच्छी तरह से गर्म पानी से धो लिया है, हल्के गर्म पानी से, और इसके रूट्स में जो मिट्टी होती है ना उसे निकाल दिया है। किसी भी ग्रेवी वाली सब्जी में इस तरह से आप खड़ा लहसुन डालेंगे ना तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है लहसुन का। कटहल को ठंडा कर लिया है। तो देखिए इस तरीके का कटहल होना चाहिए, ये बिल्कुल भी गला नहीं है और बहुत ज़्यादा कच्चा भी नहीं है। अब जो इसे फ्राई करेंगे, फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डाला है। तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें डालेंगे हम कटहल। तो इसको हमने बहुत ज़्यादा तेल में नहीं फ्राई करना है, उतना ही तेल डालेंगे जिससे कि कटहल बहुत अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए और कढ़ाई में तेल ना बचे। तो यहाँ पे इसे लाइट ब्राउन कलर आने तक फ्राई करना है। जब ये फ्राई हो जाए, देखिए इसका कलर कितना प्यारा है, ये फ्राई हो जाए तो इसमें हम डाल देंगे ये बॉईल किए हुए आलू। अब इसे भी एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे और गैस को ऑफ कर देंगे और ढक के रख देंगे इसी बर्तन में। इसे ढकना बहुत ज़रूरी है ताकि कटहल जो है सूखे ना।
इस सब्जी को मैंने प्रेशर कुकर में बनाया है, तो कुकर को गर्म करके इसमें डेढ़ बड़े चम्मच सरसों तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे जीरा, ये बड़ी इलायची है और छोटी इलायची दो ली मैंने, दालचीनी दो ली है, दो तेज़ पत्ता लिया है। बड़ी इलायची थोड़ी बड़ी थी तो उसे मैंने बीच में से तोड़ दिया है। सरसों तेल में बनी हुई कटहल की सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अब जो ये जीरा और खड़े मसाले हैं ना, खड़े गरम मसाले हैं, इनको सुनहरा करना है, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है। तब इसमें प्याज और कुछ लहसुन की कलियाँ भी मैंने ली हैं, इसे छील लिया है, बस कट नहीं किया है। ये सब बहुत ही अच्छी तरह से आगे गल जाने वाले हैं। अब जो ये प्याज है ना, इसे मीडियम फ्लेम पे डार्क गोल्डन कलर होने तक भून लेना है। प्याज को कच्चा नहीं रखेंगे, नहीं तो सब्जी जो है मीठी लगने लगेगी खाने में। अब यहाँ पे जो ये paste है अदरक लहसुन हरी मिर्च का, इसे मिला लेंगे। इसका हल्का सा कच्चापन निकालेंगे, तब इसे मिलाएंगे हम अपने सूखे मसाले।
ये
Dhaniya powder है, इसे मैंने दो चम्मच डाला है। अगर सब्ज़ी आप ज़्यादा बना रहे हैं तो मसालों को आप बढ़ा लेंगे, अगर कम सब्ज़ी बना रहे हैं तो मसालों को आप घटा लेंगे, अपने हिसाब से आप इसमें चेंजेस ला सकते हैं।
एक चम्मच
चम्मच मैंने Jeera powder डाला है और दो चम्मच मैं यहाँ पे लेने वाली हूँ Sabji masal. आप सब्जी मसाले की जगह पे मीट मसाला भी डाल सकते हैं अगर आपको उसका फ्लेवर पसंद है तो, उससे भी सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच Kashmiri lal mirch, जिसका तीखापन कम होता है, एक अच्छा सा कलर देता है ये सब्जी को। इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, इनको अच्छी तरीके से मिला देंगे। अब इसमें डालना है कटा हुआ टमाटर, इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। अब इसमें डालेंगे साबुत लहसुन। अगर आप कटहल की सब्जी बना रहे हैं तो इस तरह से लहसुन को ज़रूर डालिएगा, सब्जी बहुत ही अच्छी बनती है। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अब ये सारी चीज़ें आपस में अच्छी तरह से मिल जाएँ, पक जाएँ तो थोड़ा सा पानी मिला देंगे इसमें। अब इसे पाँच से छः मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है, जब तक ये paste की तरह ना बन जाए। इसमें जितना पानी डाला है ना वो सूख ना जाए। तो पाँच से छः मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाला बहुत ही अच्छी तरह से पक चुका है और तेल सेपरेट हो चुका है और ये एक अच्छी तरीके से paste की तरह बन गया है। तो इस वक्त मिला देंगे इसमें बॉइल्ड किए हुए कटहल और आलू। सब्जी की क्वांटिटी के हिसाब से एक थिक ग्रेवी बनाने के लिए इसमें मिलाना है पानी। तो मैंने इसमें नॉर्मल ग्लास से एक गिलास पानी डाला है। इसे स्टर कर लेंगे अच्छी तरीके से और अंदाज़ा लगा लेंगे कि कितना पानी कम है। तो थोड़ा सा मैंने इसमें पानी डाला है, आधा ग्लास से कम। फ्रेंड्स, एक परफेक्ट थिक ग्रेवी के लिए पानी उतना ही डालेंगे जिससे कि सब्जियां जो है ऊपर ऊपर दिख रही हो। तो सब्जी जो है ना ही ज़्यादा गाढ़ी बनेगी और ना ही ज़्यादा पतली बनेगी। अब लास्ट में डालेंगे गरम मसाला आधा चम्मच और एक चम्मच मैंने कसूरी मेथी लिया है। इन दोनों चीज़ों को आप ज़रूर डालिएगा कटहल की सब्जी में। अब जो है प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे। फ्लेम अब तक लो थी तो फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे एक विसल आने तक इसे कुक करेंगे और गैस को बंद कर देंगे और प्रेशर कुकर का जो प्रेशर है इसे अपने आप ही डाउन होने देंगे, तब ढक्कन को खोलेंगे। तो बनी है ना बिल्कुल परफेक्ट फ्लेवरफुल kathal ki sabji। और सब्जी में एक एक कटहल अपनी शेप में है। इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye to everybody.